हेलो एवरीवन दोस्तों, welcome back to the channel of Sarang Gujarati's commerce academy. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। सो, देखो दोस्तों, आज से अपन क्या करेंगे तो आपके 11th स्टैंडर्ड का जो economics नाम का सब्जेक्ट है उसका चैप्टर नंबर फोर्थ वाला जो है जिसका नाम है द Economy Of Maharashtra, तो ये वाला जो चैप्टर है उसके बारे में अपन यहाँ पे पढ़ाई करेंगे, ठीक है। सो, देखो यार, ये चैप्टर में बेसिकली ना, जैसे आप सभी लोगों को यहाँ पे पता चल गया होगा नाम से कि यहाँ पे हम लोगों को जो अपना महाराष्ट्र स्टेट है, ठीक है, तो ये महाराष्ट्र स्टेट के बारे में वहाँ पे हम लोगों को बहुत सारी चीजें देखनी है। जैसे फॉर एग्जांपल महाराष्ट्र स्टेट में वहाँ पे कितना पॉपुलेशन है, कितना लिटरेसी रेट है वहाँ पे, फिर साथ साथ में वहाँ पे अपने स्टेट के अंदर वहाँ पे कौन से कौन से सेक्टर है, जैसे अपने यहाँ पे एग्रीकल्चरल सेक्टर कैसा है, इंडस्ट्रियल सेक्टर कैसा है, सर्विस सेक्टर कैसा है, उसमें क्या डिसएडवांटेजेस है, ऐसे क्या एडवांटेजेस है, उसके लिए गवर्नमेंट ने क्या इम्प्लीकेशंस लेके आए, ऐसे हम लोगों को यहाँ पे क्या करना है बोलो, पूरे स्टेट के बारे में यहाँ पे हम लोगों को पढ़ाई करना है, ठीक है। सो अभी देखो यार, आज के इस वीडियो में वहाँ पे मैं आप सभी लोगों को क्या करूंगा तो है ना, सबसे पहले आप लोगों को ये जो अपना महाराष्ट्र स्टेट है इसका एक बेसिक Introduction जो उन्होंने हम लोगों को दिया है उसके बारे में अपन यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और उसके बाद देखो यार, यहाँ पे उन्होंने आप लोगों को Administrative Division Of Maharashtra ऐसा दिया हुआ है, और उसके बाद कुछ महाराष्ट्र स्टेट के जो फीचर्स है, अपने इकोनॉमी के जो फीचर्स है उसके बारे में वहां पे अपन डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। अभी देखो दोस्तों, जैसे आप सभी लोगों को दिखता होगा कि ये अपना क्या है बोले, यहाँ पे महाराष्ट्र का ग्राफ है, इस तरीके से वहां पे आपका महाराष्ट्र का स्टेट का पूरा जो बॉर्डर है अपने इंडिया के ग्राफ के ऊपर ऐसा दिखता है, ठीक है। अभी देखो तो यहाँ पे ना सबसे पहले जैसे आप सभी लोगों को पता होगा देखो कि अपन ना वहाँ पे हर साल में फर्स्ट ऑफ मई जो होता है वहां पे अपन देखो महाराष्ट्र दिन करके सेलिब्रेट करते हैं, बरोबर है क्या नहीं। तो देखो महाराष्ट्र ये जो स्टेट है ना, ये एक सेपरेट स्टेट करके कब एग्जिस्टेंस में आया मुझे बोलो, फर्स्ट ऑफ मई 1960, याद रखना ये आपको एमसीक्यू में आ सकता है, ठीक है। The state of Maharashtra came into existence on first of May 1960, एक मई 1960 को महाराष्ट्र नाम का एक स्टेट अलग से स्टेट करके क्रिएट हुआ। The state economy has achieved the distinguished status. तो ऑब्वियस है दोस्तों, जब भी वहाँ पे कोई भी जगह या अलग स्टेट करके वहाँ पे बनाई जाती है तो उसका क्या हो जाता है बोलो, एक अपने आप एक वहाँ पे उसकी एक नई आइडेंटिटी वहाँ पे क्रिएट हो जाती है, ठीक है। तो यस, अपनी क्या हो गई बोलो, महाराष्ट्र नाम का स्टेट डेवलप होने की वजह से, वो आने की वजह से वहां पे अपना एक अलग से एक स्टेटस क्रिएट हुआ, ठीक है। अभी देखो तो यहाँ पे उन्होंने क्या किया पता है क्या, यहाँ पे कॉन्सेप्ट है Administrative Divisions Of Maharashtra, ठीक है। मतलब एग्जैक्टली महाराष्ट्र में वहाँ पे कितने डिस्ट्रिक्ट्स है, कितने डिविजन्स है जो पूरे महाराष्ट्र को कंट्रोल करेंगे, सारी चीजें अपन यहाँ पे देखेंगे। तो सबसे पहले देखो 17-18 का जो सर्वे हुआ था, इकोनॉमिक सर्वे, उसके हिसाब से अपने महाराष्ट्र के अंदर टोटल मिला के वहां पे कितने डिस्ट्रिक्ट्स है मुझे बोलो, ये मार्क करके रखना, वहां पे आपके टोटल मिला के 36 डिस्ट्रिक्ट्स है दोस्तों। कितने डिस्ट्रिक्ट्स है?
36 डिस्ट्रिक्ट्स में अपना वहाँ पे जो स्टेट है वो डिवाइड हो चुका है, जिसके अंदर वहाँ पे आपके छह रेवेन्यू डिवीजन है। रेवेन्यू डिवीजन मतलब क्या, वहाँ पे जो अलग अलग आपके जैसे जीएसटी के ऑफिसेज बोलो, राइट, तो जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव चीजें है ना वहाँ पे कितने डिवीजन है बोलो, महाराष्ट्र स्टेट में टोटल मिला के छह डिवीजन है, जिसमें से पहला वाला जो डिवीजन है वो है आपका मुंबई, ठीक है, दूसरा वाला जो डिवीजन है वो आपका है पुणे, तीसरा है नासिक, चौथा है औरंगाबाद, पांचवा है अमरावती और छठा है नागपुर, ठीक है। तो आप वहाँ पे ये चीज को याद रखना बेटा, ये आप लोगों को वहाँ पे ना बहुत बार एग्जाम में क्या होता है पूछा जाएगा, तो आपको याद रखने के लिए आप इधर क्या कर सकते हो बोलो, तो वहाँ पे आप कर सकते हो एम डबल ए पी, ठीक है, N N, map N N, ऐसे आप वहाँ पे याद रख सकते हो। एम मतलब क्या मुंबई, ए मतलब क्या अमरावती, ए मतलब क्या औरंगाबाद, है ना, अभी उसको छत्रपति संभाजी नगर करके नाम अभी चेंज हो गया उसका, राइट। पी मतलब क्या बोलो पुणे, बहुत सारे लोगों को पता नहीं रहेगा तो बोल देता हूँ, यहाँ पे जो आपको औरंगाबाद दिख रहा है ना, तो ये पहले वाला नाम था, अभी उसका छत्रपति संभाजी नगर करके नाम हो चुका है, ठीक है। तो ये ऐसा आएगा, पी मतलब पुणे, एन मतलब वहां पे नासिक और एन मतलब नागपुर, ये याद रखना, ठीक है। आपको ऐसा आएगा, आपको जैसे इसमें से तीन नाम देंगे ना, एक दूसरा देंगे, बोलेंगे which of the following is not the revenue division of Maharashtra, ठीक है, आपको ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, ओके। तो I hope दोस्तों आप सभी लोगों को ये जो पहले वाला पैराग्राफ था, ये पैराग्राफ आप लोगों को आप पे क्लियर हो गया रहेगा, ठीक है। अभी देखो नेक्स्ट है वहां पे आपका important features of the economy of Maharashtra. तो देखो सबसे पहले देखो यार, अगर अपन पॉपुलेशन वाइज बात करें ना, तो Maharashtra is second largest populated state से इन द कंट्री, समझ में आ रहा है, मतलब अपने कंट्री में वहां पे जितने भी स्टेट्स है उसमें से महाराष्ट्र जो ये कौन सा है बोला आपका सेकेंड पॉपुलेटेड कंट्री ये है स्टेट है। आगे the population of the state, तो अपने स्टेट का वहां पे पॉपुलेशन कितना था 2011 में 11.24 करोड़। देखो जैसे आप सभी लोगों को पता होगा दोस्तों कि अपना जो पॉपुलेशन है ना हर 10 साल बाद वहां पे क्या होता है बोलो कैलकुलेट किया जाता है, ओके। लेकिन अभी क्या हुआ था पता है, तो 2021 में जो आपका सेकंड पॉपुलेशन का काउंट वहां पे होना वहां पे जरूरी था, राइट, लेकिन बिकॉज ऑफ कोविड वहां पे वो हुआ नहीं था, तो शायद 2023 में उसका कुछ कैलकुलेशन वहां पे हुआ है, ठीक है। तो इतना याद रखना कि महाराष्ट्र में वहां पे जो पॉपुलेशन का कैलकुलेशन किया जाता है, पॉपुलेशन को गिना जाता है, वो हर 10 साल में एक बार होता है। तो यहाँ पे 2011 के हिसाब से महाराष्ट्र का जो पॉपुलेशन था वो कितना था बोलो 11.24 करोड़ वहां पे अपना पॉपुलेशन था, जो सेकेंड लार्जेस्ट पॉपुलेटेड स्टेट है इन द कंट्री. समझा, अपने कंट्री में सबसे सेकेंड लार्जेस्ट पॉपुलेटेड स्टेट कौन सा है, महाराष्ट्र है। Next, Maharashtra is the third largest state, okay, in the country in the in terms of geographical area, okay. मतलब क्या है, जो अपन ज्योग्राफिकली बोल सकते हैं, एरिया वाइज अगर अपन बोले ना, तो महाराष्ट्र एक कैसा है मुझे बोलो, थर्ड लार्जेस्ट स्टेट है यहाँ पे, जिसका वहां पे ये कितना है, एरिया कितना है, तो 3.08 लाख स्क्वायर किलोमीटर्स, ठीक है। ये अपना क्या है बोले यहाँ पे एरिया है, ओके।
तो अभी देखो नेक्स्ट उन्होंने वहां पे हम लोगों को क्या दिया दोस्तों, it is the most urbanized state. Urbanization मतलब क्या दोस्तों कि जब भी लोग रूरल एरिया में से अर्बन एरिया में शिफ्ट होते हैं बिकॉज ऑफ सम एम्प्लॉयमेंट या कोई बिजनेस के लिए या कोई एजुकेशन के लिए, किसी भी रीजन की वजह से जब भी लोग ये रूरल एरिया में से अर्बन एरिया में शिफ्ट होते हैं उसको अपन बोलते हैं अर्बनाइजेशन। क्या बोलते हैं बच्चों? अर्बनाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। तो महाराष्ट्र ये सबसे ज्यादा अर्बनाइज स्टेट है, मतलब महाराष्ट्र में जितने भी लोग हैं उसमें से 45.20% लोग जो है वो कहाँ पे रहते हैं बोलो? अर्बन एरियाज में रहते हैं, शहरों में रहते हैं, ठीक है। आगे देखो उन्होंने क्या बोला है, अकॉर्डिंग टू 2011, uh, सेंसस, ठीक है, the sex ratio of Maharashtra, sex ratio मतलब क्या कि 1000 मेल्स के अगेंस्ट कितने फीमेल्स है, समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे कितने बोलो 929 फीमेल्स पर 1000 मेल है, ओके, जो अच्छा खासा रेशियो है वहां पे। आगे देखो द स्टेट लिटरेसी रेट, मतलब लिटरेसी रेट मतलब क्या कि 100 लोग अगर अपन उठाते हैं, 100 लोगों को अगर अपन वहां पे देखते हैं तो उसमें से 82.3% लोग कैसे मुझे यहाँ पे बोलो आपके लिटरेट, लिटरेट आपके कौन है बोलो पॉपुलेशन। लिटरेट मतलब क्या बोलो, पढ़े लिखे लोग। लिटरेट मतलब क्या होता है बोलो, जो पढ़े लिखे लोग है, ठीक है। आगे according to the economic survey of Maharashtra 16-17 में जो सर्वे किया था, देखो the state had highest growth of GSDP. GST, GSDP मतलब क्या, ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है, and the state per capita income in comparison with the other state, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी बात है दोस्तों। देखो ऑब्वियस है किसी भी स्टेट का डोमेस्टिक प्रोडक्ट या पर कैपिटा इनकम अच्छा होना मतलब है डेवलपमेंट का एक साइन होता है, ठीक है, समझ में आया क्या। तो ये बहुत अच्छी बात है कि बाबा पूरे इंडिया में वहां पे सबसे ज्यादा, अ, हाईएस्ट जी, ये की है जीएसडीपी किसका है मुझे बोलो, वहां पे महाराष्ट्र का है, ठीक है। And the state economy is characteristic by, तो देखो अपना जो इकोनॉमी है राइट, तो यहाँ पे कैसे बोलो अबंडेंट नेचुरल रिसोर्सेज, मतलब अपने पास वहाँ पे बहुत ज्यादा अबंडेंट मतलब क्या वहाँ पे in very large quantity, abundant मतलब क्या बोलो in very large, in very large quantity, ठीक है। अपने पास नेचुरल रिसोर्सेज बहुत ज्यादा है। अगर आप देखोगे तो जैसे देखो अपने वहाँ पे बहुत सारी नदियां है अपने महाराष्ट्र में, बरोबर, बहुत सारे पहाड़ है, है ना, बहुत सारे अपन बोल सकते हैं वहाँ पे समुंदर भी अपने यहाँ पे, राइट। तो कैसा है दोस्तों कि ये जो सारी चीजें रहेगी ना बेटा, तो वो केस में अपना वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन के लिए बहुत अच्छी बात है, अपना एनवायरनमेंट अच्छा रहेगा, ओके। तो कहीं ना कहीं पे बहुत अच्छी चीज है अपने महाराष्ट्र में। Next, availability of skilled man power, अपने यहाँ पे अच्छे का-, काबिल लोग हैं जो वहाँ पे क्या कर सकते हैं बोलो, अलग-अलग तरीके से स्किल्ड वाले काम कर सकते हैं। टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है अपने स्टेट के अंदर, वहाँ पे अलग-अलग टेक्नोलॉजीज का डेवलपमेंट हो रहा है, अलग-अलग टेक्नोलॉजीज का वहाँ पे यूज होते जा रहा है। उसके बाद डेवलप इंफ्रास्ट्रक्चर, देखो अपने यहाँ पे जो रोड से अगर आप देखोगे तो ये बहुत प्यारे रोड्स अभी धीरे-धीरे बन रहे हैं, यस और नो। अपने यहाँ पे अच्छा हॉस्पिटल फैसिलिटीज है महाराष्ट्र में, अच्छे स्कूल्स है, यस और नो। तो कहीं ना कहीं पे सारी चीजें कैसे बोलो बहुत अच्छी है। अपने यहाँ पे अगर आप देखोगे तो लिटरली जो अपने एसटी वगैरह जो चलते हैं, यस और नो, है ना, महामंडल के जो एसटी चलते हैं वो भी देखो कितना अच्छा उनका कनेक्टिविटी है, बरोबर।
तो कहीं ना कहीं पे दोस्तों अपने स्टेट का वहाँ पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बहुत प्यारा है, बहुत अच्छा है, ठीक है। आगे Maharashtra is the most favoured destination for creativity, skill development, investment and tourism, ठीक है। तो अगर किसी भी लोगों को अगर बोलेंगे अपन तो वहां पे वो मोस्ट प्रेफरेंस किसको देंगे, मुझे बोलो, महाराष्ट्र को देंगे, ठीक है। भले ही आप लोगों को वहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट करना होगा, कोई टूरिज्म मतलब क्या, जैसे घूमने वगैरह को आते हैं लोग, राइट, तो वो केस में लोग यहाँ पे महाराष्ट्र में जरूर आते हैं। समझा मैंने आप लोगों को क्या बोला? तो यस दोस्तों, आई होप आप लोगों को यहाँ पे मैंने जो डिस्कस किया वो बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। देखो दोस्तों, मैंने ऐसे ही डिसाइड किया कि आप सभी लोगों के लिए छोटे-छोटे वीडियोस में बनाऊं इकोनॉमिक्स के, जिससे आप सभी लोगों को क्या हो, आप कहीं पे भी ये वीडियोस को देख सको, ठीक है। और अगर आप घर पे बैठ के देखोगे तो वहां पे टेक्स्ट बुक लेके जरूर बैठना, जितनी भी चीजें यहाँ पे मैं आपको बोल रहा हूँ उतना आप मार्क करके ले लेना, ठीक है। तो thank you so much then दोस्तों, मिलते फिर अपन अपने अगले वाले वीडियो में।
सो वीडियो अगर आपको अच्छा लगे दोस्तों तो वीडियो को पक्का लाइक करना, चैनल पे नए रहेंगे तो चैनल को वहां पे पक्का आप सब्सक्राइब करके रखना। आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं दोस्तों सारे फ्रेंड्स तक ये वीडियो को धमाके से शेयर कर देना और कमेंट करना आपको कौन सा पार्ट अच्छा लगा। यहाँ पे जो आपको दिख रहा है ना, ये हमारे सारे सोशल मीडिया हैंडल्स है गाइस, इसके ऊपर आप हमें फॉलो कर सकते हो, कनेक्टेड रह सकते हो। तो मिलते हैं फिर अपन अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।